नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र vastu के विशेष कार्यक्रम के साथ। sarvapitri Amavasya पितृपक्ष का अंतिम दिन होता है। sarvapitri Amavasya आखिर क्यों इतना ज्यादा महत्वपूर्ण होता है? अगर आप sarvapitri Amavasya पर अपने पितरों को याद नहीं करेंगे तो इससे क्या आपको नुकसान होगा, इसके बारे में चर्चा करेंगे। sarvapitri Amavasya पर क्या खास चीजें आपको करना है ताकि आपके पितर आपसे प्रसन्न होकर के आपको आशीर्वाद देकर के पुनः पितृलोक में जाएंगे। क्या करना है इसके लिए आपको? sarvapitri Amavasya के दिन क्या कुछ खास काम आप अवश्य करें जो अगले एक साल तक आपके जीवन में धन ही धन आपको देगा। तो हमारे साथ बने रहिए, हम आपको बताएंगे sarvapitri Amavasya ज्ञात अज्ञात पितरों को याद करने का वह दिन है जिस दिन अगर आप अपने पितरों को याद करते हैं, उसके निमित्त कुछ दान करते हैं, कुछ उपाय करते हैं तो पितर प्रसन्न होकर जाएंगे और आपका जिंदगी भी बहुत ज़्यादा सरल और सुगम हो जाएगा। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। जिस तरह से अतृप्त व्यक्ति किसी को आशीर्वाद नहीं दे सकता, उसी तरह अतृप्त आत्मा आशीर्वाद नहीं देती। पितृदोष वह है जब एक आत्मा अपने पुत्र या पुत्रियों के बारे में अच्छी भावना नहीं रखती। इसका एक उपाय है जिसे तर्पण कहते हैं। पूर्वज के प्रति श्रद्धा प्रकट करने को ही श्राद्ध कहा जाता है। आत्मा की शांति के लिए स्नान, दान, तर्पण किया जाता है। लेकिन हमारे पितृ सीधे तौर पर हमसे कुछ नहीं ले सकते। ब्राह्मणों के द्वारा या गाय, कौवे, कुत्ते के द्वारा ही हमसे वो कुछ ग्रहण कर सकते हैं। हम जो चीज़ ब्राह्मण को खिलाते हैं, गाय को खिलाते हैं, कौवे को खिलाते हैं, उसी से ये चीज़ें आपके पितृ तक ये पहुंचती है। पितरों की याद में भूखे लोगों को भोजन कराने से भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। सर्वपितृ श्राद्ध अमावस्या पितृपक्ष का आखिरी दिन होता है। श्राद्ध की सभी तिथियों में अमावस्या को पड़ने वाली श्राद्ध की तिथि का विशेष महत्व होता है। इस दिन किया गया श्राद्ध पितृदोषों से भी मुक्ति दिलाता है। अगर कोई श्राद्ध तिथि में किसी कारण से श्राद्ध न कर पाया हो या फिर श्राद्ध की तिथि मालूम न हो तो सर्वपितृ श्राद्ध अमावस्या पर आप श्राद्ध कर सकते हैं।
समस्त पितरों का इस अमावस्या को श्राद्ध किए जाने को लेकर ही इस तिथि को sarvapitri Amavasya कहा जाता है। यानी कि अगर आप उन पूर्वजों के बारे में आप नहीं जानते हैं जिनके बारे में आपको कुछ भी पता ना हो, उसका भी आप श्राद्ध कर्म sarvapitri Amavasya के दिन कर सकते हैं। यानी कि ज्ञात और अज्ञात सभी तरह के पूर्वज पितरों का आप इस तरह इस दिन श्राद्ध कर सकते हैं, इसलिए इसको हम sarvapitri Amavasya भी कहते हैं। अगर आप आपने पितृपक्ष में श्राद्ध कर चुके हैं तो भी सर्वपितृ श्राद्ध अमावस्या के दिन पितरों का तर्पण करना बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। शास्त्र कहता है कि जो नरक से रक्षा करता है वही पुत्र है। श्राद्ध कर्म के द्वारा ही पुत्र पितृ ऋण से मुक्त हो सकता है। जीव मानव मोहबस इस जीवन में पाप पुण्य दोनों कृत करता है। पुण्य का फल स्वर्ग है और पाप का फल नरक होता है। नरक में पापी को घोर यातनाएं भोगनी पड़ती है और स्वर्ग में जीव आनंदपूर्ण जीवन व्यतीत करता है। पुत्र पौत्रादि का यह कर्तव्य होता है कि वे अपने माता पिता अपने पूर्वजों के निमित्त श्राद्ध पूर्वक ऐसे कर्म करें जिससे उन मृत प्राणियों को परलोक अथवा अनलोक में भी सुख प्राप्त हो सके। मान्यता है कि अमावस्या को पितृ अपने प्रियजनों के द्वार पर श्राद्ध की इच्छा लेकर आते हैं। यदि उन्हें पिंडदान न मिले तो साप देकर चले जाते हैं, जिसके फलस्वरूप घरेलू कलह बढ़ जाती है, सुख समृद्धि में कमी आने लगती है, कार्य भी बिगड़ने लगते हैं। इसलिए श्राद्ध कर्म अवश्य करना चाहिए, खास करके sarvapitri Amavasya के दिन। हम आपको ये बताएंगे कि pitru amavasya को श्राद्ध करने का सबसे आसान विधि क्या है। आप इस आसान विधि से अगर श्राद्ध करेंगे तो निश्चित रूप से आपके पितृ आपसे प्रसन्न हो जाएंगे। अगर कोई पंडित हो तो आप पंडित को बुलाकर भी श्राद्ध करवा सकते हैं, यह अच्छा रहेगा, लेकिन आप खुद से भी कर सकते हैं। पहला काम क्या करना है, sarvapitri Amavasya को प्रातः स्नान के पश्चात गायत्री मंत्र का जाप करते हुए सूर्यदेव को जल अर्पित करना चाहिए। श्राद्ध तर्पण के लिए जल में दूध, गंगा जल, तुलसी दल और तिल मिलाकर के आप जल को तैयार कर लीजिए। तुलसी दल से पिंडदान करने से पितृ पूर्ण तृप्त होकर आशीर्वाद देते हैं, इसलिए तुलसी दल का बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होता है श्राद्ध कर्म में। अब आपको क्या करना है, ये जल तैयार करने के बाद दक्षिण की तरफ मुंह करके कुश हाथ में लेकर के तैयार जल से पूर्वजों को याद कर तीन बार यह कहते हुए आप तृप्त हो जाएं, आप तृप्त हो जाएं, आप तृप्त हो जाएं, जल का अर्पण करें। चाहे तो आप इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं जल को अर्पित करते समय, और जल आप, आप दाएं हाथ के अंगूठा से आपको देना है।
आप जिस समय जल अर्पित करेंगे उस समय आप एक मंत्र का जाप भी कर सकते हैं, ओम सर्वपितृ देवताभ्यो नमः, या नहीं तो आप तृप्त हो जाएं, आप तृप्त हो जाएं, ये बोल करके भी आप जल अर्पित कर सकते हैं। जिस दिन पितरों का श्राद्ध करना हो, यानी श्राद्ध की तिथि हो, उस दिन तेल लगाने, दूसरे का अन्न खाने और स्त्री प्रसंग से बचना चाहिए। एक चीज का ध्यान रखना है, भगवान विष्णु के पसीने से तिल और भगवान विष्णु के रोम से कुश की उत्पत्ति हुई है, अतः श्राद्ध कर्म में इसका प्रयोग अति आवश्यक है। sarvapitri Amavasya के दिन पितरों की शांति के लिए, उनका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए गीता के सातवें अध्याय का पाठ करने का भी विधान है। अगर आपको आती है तो ये पाठ भी आप वापस करें। sarvapitri Amavasya पर पीपल की सेवा और पूजा करने से पितृ प्रसन्न होते हैं। आपको क्या करना है कि लोटे में दूध, पानी, काले तिल, शहद और जौ मिला लें और पीपल की जड़ में आप इसे अर्पित कर दीजिए sarvapitri Amavasya के दिन। इस दिन आप दान करना आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। दान में आप गोदान कर सकते हैं या आप गोदान के लिए पैसे भी दे सकते हैं। भूमि दान, अगर भूमि दान नहीं कर सकते हो आप मिट्टी का भी दान कर सकते हैं। तिल, स्वर्ण, घी, वस्त्र, अनाज, गुड़, चांदी तथा नमक, इसे महादान कहा गया है। नमक का दान तो आपको अवश्य ही करना चाहिए इस दिन, इससे आपके पितृ प्रसन्न होंगे। पितरों से श्रद्धापूर्वक मंगल की कामना करनी चाहिए। इस सरल उपाय से जो श्रद्धापूर्वक अपने पितरों के लिए श्राद्ध करेगा, तर्पण करेगा, उसे पितृ आशीर्वाद देकर के जाएंगे और उसके जीवन में कार्य, व्यापार, शिक्षा, वंश वृद्धि, किसी भी चीज में किसी तरह की रुकावट नहीं आएगी। तो आज मैंने आपको बताई कि sarvapitri Amavasya के दिन आपको क्या खास काम करना है, किस तरह से पितरों को पिंडदान देना है, श्राद्ध करना है, किस तरह से आप अपने पितृ को प्रसन्न करेंगे, किस तरह से उन्हें विदा करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों, सगे संबंधियों के साथ भी शेयर करें, ताकि वो भी इस उपाय को करेंगे तो उसके जीवन से भी पितृदोष दूर होगा, पितरों का आशीर्वाद भी प्राप्त होगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।